है चली दोस्तों सुरू करते हैं जरू को Rinaufskी वीडियो दोस्तों मैंने पिछली वीडियो में चेम्बर में आप सभी लोग सवागा था अगर अभी तक मेरे चैनल मेकनिक ग्रूप को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर ले और बिल आइकन दो जिसे क्या हो दोस्तों जब सबसे पहले आपको मिंगाया करेगी चलिए सुरू करते हैं आज की वीडियो दोस्तों मैंने पिछली वीडियो में पार्ट वन में बताया था की जंबर कोला था और आइल टेन करके दिखाया था कि आपको कैसे गैस्किल भी सही है फिर भी इंजन गरम हो रहा है देख सकते हैं आपको दिखा रहा है देख सकते हैं तर्बो को हम खोल लेते हैं दोस्तों वीडियो लंबा होगा वीडियो को लाच तक जरूर वाच करें लेकिन अगर आप इसकी करके देखेंगे बार बार तो आपको समझ में नहीं आएगा इसलिए दोस्तों आप से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाच तक जरूर वाच करें चलिए हम तर्बो के होस को खोल देते हैं और उसमें जो आइल पाइप लगा है उसको भी खोल देंगे दोस्तों मैंने अपने पिछली वीडियो में इसी का पार्ट वन का वीडियो बताया था शिक्स बीटी एंजिन का और इसी का दूसरा पार्ट अभी बता रहा हूं जो कुछ फुल एंजिन ओपन कर रहे हैं पूरा का पूरा देख सकते हैं आप हमने टर्बो के होस को खोल दिया है दोस्तों मैंने पर लिंक दिया वहरा आप लोग को टाटा जी 1045 का गेर वास का देखना है तो आप मेरे अइन पर जाकर देख सकते हैं और मैंने इंडी स्क्रीव पर क्राउन ही चिर रगा गयर कैसे सिंबल करते हैं इसके बारे में बताया है स्टेब बई इस टेब देख सकते हां हमने टोर्बो को खोल दिया है उसके बाद पंप नंजल के पाई को खोल देते हैं फर्स्ट और सगन और थर्ड एक स्परिज बेर एह और चार पांच छानममर एक स्रीज में देच सकते हैं, सबसे पहले हम पाँच और छे को खोल देते हैं, उसके बाद में एक और तीन दो को देच सकते हैं, हमने पाइप को खोल दिया है, उसके बाद में रिटेन पाइप को खोल देते हैं, देच सकते हैं, हमने आप लोग को चेक कर के भी दिखा रहे ह है कि कैसे पाइब को खोलते हैं और उसके जो क्लेंप है सबोर्ड में पाइप के नुजल पाइप नेक्टन पाइप भी बोलते हैं जिसे अपना पाइप बाहर आ जाएगा और हैट खोलने में अपने को कोई दिक्कत नहीं होगी सब कुछ सही होने के बाद भी हम आपको गैस कीट भी दिखाएंगे कि कैसे गैस कीट सही है फिर भी इंजन गरम हो रहा है दे सकते हमने नुजल पाइप को खोल दिया है पाँच और छे चान नमर को उसके बाद भी एक दो तीन नमर को खोल लेते हैं दोस्तों अगर मेरे चैनल पर पहली बार आ रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब अबस्करें आप हम लाइक जरू करें दोस्तों कि देशक्ते हमने सभी नुजल पाइप को खोल लिया है उसके बाद में हम टेपीट के बार कैप को खोलेंगे पूर्ट्टो है इसले पहले हम रिटन पाइप को खोह लिए यह जो रिटन फोन लागा है यह देह सकते हैं हमने बेंजो बॉल्ट फोन को खुव देंग plucked को क्तिये और उसके पाइप को लूश कर दिया है और बॉल्ट को उसे में फसा देंके हैड में आखिए पडूर सेलेपा फीड हम और जो बोल्ट को सब लूच कर लेते हैं मैं एक करके दोस्तों जिसे भीन लंब नहूं इसलिए मैंने में पहले से खोल दियाए डिया हैं चलिए हम वाटर वाड़ी को भी चक्र लेते हैं है कि मैंने थम में आपको बताया था कि वाटर बाड़ी भी सही है फिर भी इंजन गरा मनों देख सकते हैं वाटर बाड़ी के उबार हम घुमा कर देख सकते हैं फिर भी इंजन वाटर बाड़ी भी अपना सही से काम कर रहा है हमने पार्ट वन में आपको इंजन भी निकाल के दिखा दिखा दिए इंजन आइल भी सही था और आइल भी बराबर जा रहा है था चलिए हम टेपट कवर कैप को एक एक करके खोल देते हैं कि सभी को लूज करने के बाद एक करके सब्सक्राइब को निकाल लिए हैं और कि सभी को फिर रॉकर को खोल लेंगे और हैट के बोल्टों को लूज करेंगे दे सकते हमने एक नमबर दो तीन चार पांच सभी टेपट कवर पैक को खोल के रख लेते हैं और अब रॉकर को जो बोल्ट है जिसको हम चुडिया भी बोलते हैं उनके बोल्टों को डिली कर लेते हैं जिसे अपने रॉकर और पुस राड सभी निकल जाए और हेट खोलने में असानी हो जाए इसके बाद में आप लोग को दिखाएंगे कि कैसे गैस किट सही है फिर भी इंजन गरम हो रहा था और पिश्टन भी आप लोग को निकाल के दिखाएंगे आप मेरे वीडियो पे बने रहें दोस्तों वीडियो लंबा जरूर होगा लेक सब्सक्रां करतके अ-एंजर कि कैन शाइब। मैं जो कि केंग साप्ट से खनर रहा ihan प्रहिए और क्रेंग सापट को भी चीक करें डिखाएंगे आप लोग को कि तैसे वर करता है देख सकते हमने एक नमर्ण दो नमर्ण तीन नमर्ण रोकर के बोल्ट को लूच कर लिया है चान नमर्ण पांच और च्छाई को भी कर देते हैं और उसके बाद में फिर एक एक करके हम रोकर कैप को कि नीचे रख देंगे देख सकते हैं सभी बोल्ट लूज हो गए बाद चेक कर लेते हैं सभी को निकालने के बाद रोकर कैप को सभी जो टेप इट कवर की पैकिंग से उसमें रख देंगे देख सकते हैं आप लोग चलिए हम वाटर पंप को फिर से लगा देते हैं क्योंकि वाटर पंप में कोई दिक्कत नहीं थी कि और जो रॉकर के में मिल्पाल को भी लूच कर लेते हैं अब देसकते हैं मैं ज्यादर पंप अपको नहीं दिखाया है को खोल के रख दिया है और चलिए हम हाट को बाहर निकाल लेते हैं है क्या डिकानगे क herd को दिखाएंगे की वाल भी सही है यह नहीं अपने का दिशे आपको है कोई दिक्कत ना हो जे कर लिए और जो एक दो बोल्ट है उनको भी लूज करके है और बेुझाहां दिखाते हैं और वाल भी दिखा रहे हैं अपको and I am a similar aussे को दिखा नहीं है है यह यह ब्राबर अपना और कर रहा है को दे शकते हैं दोस्तो देख सकते हैं, दूस्तों हमने हีट के बॉल्ड को, सभी को लूज कर लिया है, चलिए अब ह續 को, बहार निकालते हैं, ज्यादा वीडियो लंबा जिसे हम उपको जल्दी दिखा देते हैं दोस्तों थोड़ा वीडियो लंबा जरूर होगा लेकिन वीडियो को लाश्ट तक जरूर वाच करेंगा इससे आपको दिखाई देगा गैस कीट भी सही है फिर भी इंजन क्यों हीट हो रहा है क्यों गरम हो रहा है और क्या दिक्षा इसलिए एक बार हम पंप की टाइमिंग को भी देख लेते हैं कि पंप की टाइमिंग बराबर है नहीं पंप की पंप जहां पर लगा होता हूं है एक कैप लगी होती है उसमें से हम टाइमिंग को चेक कर लेते हैं इसलिए अभी आपको दिखा रहे हैं जाओ देह सकते हैं में में पर टाइमिंग के कैप को भी हम निकाल के टाइमिंग को भी एक बार चेक कर लेते हैं जिससे उसे कोई दिक्कत तो नहीं है जबकि ऐसा होता नहीं है हर दोस्तों अपनी बराबर है और फिर भी घरम हो रहा है घिर सकते के हम सभी यहैं के बोल्ड को और करके निकाल लेते हैं जिए सक्सक्राह Ideally और एक बार के ढूंड के देख लेते हैं कि फंब की टाइम्म पर्राबर है के नहीं कि कि वैदे सकते हैं कि टैन के बरावर होने के बाद देख सकते हैं दोस्तों हमने prossी और यह सकते हैं और हम आपको एक बार उठा के उसको दिखाते हैं चेक कराते हैं कि गैस किट सही है यह देशकते हैं आप लोग है ट्रवीजिन गरम हो रहा है इसमें क्या हो सकते हैं दोस्तों लाष्ट तक मेरे वीडियो में जरूर बने रहें कि देशकते हैं हम लाइनर के लाइनर को भी चेक कर लेते हैं उनके गैप को लाइनर में तो कुछ दिक्कत नहीं है उसके बाद में हम पिश्टन को निकाल के देखेंगे कि क्या दिक्कत हो रही थी जिससे हमारे एंजिन गरम हो रहा था जबकि दोस्तों हमने अभी ही हाल में ह गयस किट को चैने की अधे सकते हैं गयस किट सही है कहीं से कट नहीं है नहीं से मार्क खॉये नहीं से रगड रगरी है देख सकते हैं अपनी बराबर की फिर भी इंजन गरम हो रहा है देज सकते हैं अपने हट के ऊपर दो वोल्ट तूट गया थे जो कि उनको भी निकाल लेते हैं उसके बाद में पिश्टन को निकालते हैं पिश्टन निकालने के बाद आपको बताएंगे कि क्यों गरम हो रहा था यह पिश्टन में दिक्क्त थी या आइल रिंग कंप्रेसर में दिक्कत थी जिसके कारण अपना इंजन गरम हो रहा था इसलिए हमने फुल इंजन को खुला है कि देशकेट अभी भी इंजन की उपर ही रखें है हैट के उपर चलिए दोस्तों हम एंजन को थोड़ा सा घुमा लेते हैं जिससे पिश्टन निकाल के आपको लोग को दिखा दें कि कि क्यों गरम हो रहा था अपना इंजन सबकुस सही होने के बाब जूद भी कि देशक्ते हैं लाइनर भी कोई दिक्कत नहीं है और फिर भी अपना इंजन गरम हो रहा है गयस केट वाटर वाड़ी ऑईल पं आईल भी बराबर है चेमबर में कोई just a metal लिए नहीं मिला हूआ है फिर भी हो डिन गरम क्यों हो रहा है कि कि देश सकते हैं आप लो ने सकते हैं वाल भी अपने सभी और बढ़ाबर सही हैं जो कि 6BT का इंजनंग ही बारा वाल वाल में कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों तो चलिए हम एंजन को एक बार घुमा लेते हैं नीचे की तरफ डाउन कर दें कर दे सकते हैं हम एंजन को डाउन कर दिये हैं और पिश्टन निकाल के आप लोग को दिखाते हैं कि इस कारण से इंजन गरम होता है या कनेक्टिंग बेरी में कोई दिक्कत है या करेंग साथ में कहीं दिक्कत तो नहीं है चलिए अब हम इंजन को भूमा लिए हैं कितने नमर खोल ला है पांच नमर इसके बार नहीं है अचाओ इज़ा पाच आप फूल्टे चल रहे हों कि लोगे चल रहे हों कि लोगी है तो चले की फारिंग डाल दी है कोई बात नहीं को इतना देखने वाले इतने उसी आ रहे हो अग दो नमर को बोलेगा परजी वीडियो डालता कि अधिन परजी बना पूल सकते हैं और फिर हम दो नमर किस्कन को वाल मिकालेंगे और यार बेरिंग को भी दिखाएंगे आपको तक टक कि आवाज आती है को शाले इतना कि सिएर बेरि नहीं ही ठोरा था ज्यादा गरां सा जन्हेंता चलनेके बाद चलिए वहां रहे जर्थ का ओगया मैं अपलों कि अपलों को मतने हरा पीचियों को बिदें जरुथ फिर ने टूल कि पारा है, पिज पड़ारा अपने इंगे जर्म हो रहा हाथा विजे लेकिन यसो अंधे डोने प्रफाटी की वह फिर निकाल के वाथ को प्रफिस्टी दें पार्फिटी यहां का हो गया? मस्थी का तलगा होता है अब छे जिखे हैं बेरिंग इसा विर रहा या जॉत है रहा जाए शॉत ह्ट से कशी कशी कुछ बाद में हम आप जा हुटा रहा हुट बेरिंग विए चाहा है किसा प्रफनिप आपने ने इंद अब देज पर कर लागा। कट ही लगा है तूँ बशकते हैं चाहिते हैं। के रहीं कटेशन हैं। आपने कर से लाइक ए खड़ाने नहीं एफिटिंग देखनेखर दो मुष्षन हरे म्खियू मखियी हैं। अब घुर्ट बाहर निकाल लेते हैं उसके बाद में पिश्टन आपको चेक करा देते हैं आप देच सकते हैं दोस्तों हमने सियार वेरिंग करेक्टिंग और पिश्टन को भी बाहर निकाल लिया है उसके आप लोग हमने दो नम्मर पिष्टन को बाहर निकाला है अ देख सकते हैं और दिंग में बराबर है कंप्रेसर रिंग भी बराबर है कहीं कोई दिक्कत समय में नहीं आ रही है अदे सकते हैं दोस्तों बेरिंग में सही है इसमें भी कोई दिक्कत नहीं है सी और बेरिंग में कंप्रेसर रिंग मिं सही है और बराबर है अ दे सकते हैं जो कि इस्टेंडर्ड साइज की है । और उसके बाद में हम चलिए पिष्टन को भी एक बार चेक कर लेते हैं कि पिस्टन में कोई दिक्कत तो नहीं है अदर सकते हैं कनेक्टिंग के अपने भी आपनी और फिर भी इंजिन गरम हो रहा है शेले वार्म पिस्टन को उठाके चेकर लेते हैं पिस्टन में तो कहीं मार नहीं आया या रगड़ खा गया हो जिसे अपना पिस्टन जो को हीट हो रहा हुआ उसके कारण इंजन गरम हो रहा हुगा कि देश सकते हैं दुस्तों आप लोग जटकर यह जो में कारीन है अपना दो नमबर का पिस्टन जो है दोने मधस्रीका हीट हो रहा था कें आप सथिट हो रहा था जेसके कारण अपना इंजन गुर्ण हो रहा था दोस्तोंे कारण हम को इंजन खूल हेट खुलना पड़ा और ब्लॉक खुलने पर दे सकते हैं आपना जो इसकीं मैकर पिषटन है वह वह जय हिं जय भारत दोस्तों